नमस्कार दोस्तों, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। आज के इस वीडियो में हम समझने वाले हैं चाइना और इंडिया के बीच में जो डिस्प्यूट है वो क्यों है, उसका हिस्टोरिकल बैकग्राउंड क्या है और आगे क्या सॉल्यूशन हो सकते हैं, कौन-कौन से डिस्प्यूटेड एरिया है, उन सभी के बारे में जानने वाले हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। देखिए, सबसे पहले तो हम समझते हैं इंडिया और चाइना के बीच में जो डिस्प्यूट है वो कहाँ कहाँ पे है। तो जो मेन डिस्प्यूट है वो तीन रीजन पे है, मतलब लगभग जितनी भी जो बॉर्डर लाइन है उस पे सभी पे डिस्प्यूट है। देखिए, पहला रीजन है जो वेस्टर्न सेक्टर है, पश्चिमी जो क्षेत्र है, अक्साई चीन वाला, जो जम्मू कश्मीर में हमारा जो रीजन है अक्साई चीन वाला, देखिए ये ये अक्साई चीन वाला रीजन है, यहाँ पे डिस्प्यूट है। और ये जो बॉर्डर लेंथ है वो 2150 किलोमीटर लंबी जो बॉर्डर लाइन है, यहाँ पे हमारा मेन डिस्प्यूट यहीं पे है, जो सबसे ज्यादा चर्चा में रहता है, यह मेन डिस्प्यूट है। और यहाँ पे देखिए जो line of actual control है वो भी देखिए, line of actual control जिसको उन्नीस सौ बासठ के युद्ध के बाद नाम दिया गया था, ये line of actual control है, ठीक है, ये line of actual control है। उसके बाद जो सेंट्रल सेक्टर है वहां पे देखिए 550 किलोमीटर लंबी जो लेंथ की बॉर्डर लाइन है, सीमा रेखा है, वहां पे भी डिस्प्यूट है हिमाचल प्रदेश और उत्तराखंड में, हिमाचल प्रदेश और उत्तराखंड में यहाँ पे डिस्प्यूट है। उसके बाद ईस्टर्न सेक्टर में, पूर्वी क्षेत्र में देखिए अरुणाचल प्रदेश है और सिक्किम वाला जो रीजन है यहाँ पे भी डिस्प्यूट है। लेकिन देखिए ये इतना चर्चा में नहीं रहता है, लेकिन जो सबसे ज्यादा चर्चा में रहता है वो सिक्किम जो अक्साई चीन वाला जो रीजन है वो चर्चा में रहता है। उसके बाद देखिए 2017 में यहाँ पे जो भूटान और सिक्किम और चाइना के जो ट्राई जंक्शन पे है डोकलाम स्थित है, तो डोकलाम पे भी है विवाद हुआ था, लेकिन उसको तो सुलझा लिया गया था। लेकिन जो अभी जो विवाद है वो काफी बड़ा है, देखते हैं वो कैसे सुलझ पाता है। अब हम समझते हैं विवाद है क्यों, इस विवाद की जड़ क्या है, कहाँ से विवाद उत्पन्न हुआ है। तो हिस्ट्री में जाना पड़ेगा। तो चलिए हिस्ट्री में, हिस्ट्री में जाने से हमें पता चलता है कि 1914 में तीन पक्ष एक साथ आए थे। तीन पक्ष कौन-कौन से? ब्रिटिश सरकार यानी कि ब्रिटिश इंडिया, दूसरा तिब्बत सरकार और तीसरा राष्ट्रवादी, जो चीन की जो राष्ट्रवादी सरकार है वो। ये तीनों एक साथ आए और उन्होंने एक कन्वेंशन पे हस्ताक्षर किए, शिमला कन्वेंशन 1914 में। और उस कन्वेंशन में ये Mcmahon लाइन है, ये डिमार्केट की गई थी। देखिए ये है Mcmahon लाइन, जो अरुणाचल प्रदेश वाला जो रीजन है, ये Mcmahon लाइन है, इसको डिमार्केट किया गया था। लेकिन बाद में चाइना इससे मुकर गया। चाइना कहता है कि भाई हमारी तो सरकार है, हमारा जो रिप्रेजेंटेशन वो तो था ही नहीं उसमें, वो तो राष्ट्रवादी सरकार थी, हम तो इसके बारे में जानते ही नहीं है कुछ। तो उस, उसने इसके, इससे मुकर गया Mcmahon लाइन से, और वह कहता है कि Mcmahon लाइन हम नहीं मानेंगे और जो हमारा जो रीजन है वो अरुणाचल प्रदेश का कुछ पार्ट है वो भी हमारे अंदर ही आता है।
और भारत का कहना है कि Mcmahon लाइन तक ही है चाइना का हिस्सा है, जो Mcmahon लाइन है वहीं तक है चाइना का हिस्सा है। तो एक तो डिस्प्यूट ये हो गया। दूसरा डिस्प्यूट है अक्साई चीन को लेके। देखिए अक्साई चीन में उन्नीस सौ बासठ में क्या हुआ था, युद्ध हुआ था भारत और चाइना के बीच में, और इस युद्ध में अक्साई चीन को है चाइना ने जीत लिया था भारत से, मतलब इस पे कब्जा कर लिया जबरदस्ती चाइना ने। और भारत तो अभी भी क्लेम करता है ये हमारा रीजन अक्साई चीन वाला। अब देखिए उस समय हुआ क्या था, उन्नीस सौ चौपन में क्या हुआ था, एक पैकेज डील है चाइना ने प्रस्तावित की थी और जिसमें उसने एक सिद्धांत सामने रखा, उसका उस सिद्धांत का नाम है मामू का सिद्धांत, यानी कि mutual accommodation then mutual understanding. इस सिद्धांत को उसने सामने रखा था। इसमें है क्या इस सिद्धांत में, इसमें देखिए, इसमें सिर्फ चाइना ने यह प्रस्तावित किया था कि भाई विवाद की जटिलता को आधार बनाना है और कोई भी कूटनीतिक वार्ता करने की जरूरत नहीं है, और विवाद की जटिलता के आधार पर यह जो क्षेत्र है उसकी अदला बदली कर दी जाए, कूटनीतिक वार्ता की कोई जरूरत नहीं है। लेकिन देखिए भारत तो इस सिद्धांत को मानता ही नहीं है ना। भारत ने अपना सिद्धांत रखा मुमा का, यानी कि mutual understanding then mutual accommodation. Bharat का सिद्धांत है मुमा का, जिसमें भारत क्या कहता है, भारत कहता है कि भाई पहले बातचीत तो कर लो, बातचीत कर लो दोनों पक्षों के बीच में, दोनों पक्षों के हितों को रखो, वो तार्किक आधार पे है आगे बढ़ो, तार्किक आधार पे है विवाद को सुलझाओ, भारत ने ये कहा। अब देखिए उन्नीस सौ बासठ आते आते हैं चाइना को लगा कि भारत तो है जो हमारी बात मानने वाला नहीं है, जो पैकेज डील है उसको मानने वाला नहीं है भारत, तो उसने है युद्ध स्टार्ट कर दिया और उन्नीस सौ बासठ में उसने सैन्य हमला कर इस पैकेज को, इस जो पैकेज डील उन्नीस सौ चौपन में प्रस्तावित की थी उसने उसको बलपूर्वक मनाने का प्रयत्न किया और वह अपने षड्यंत्र में सफल भी हो गया था। उसने मना लिया ना उन्नीस सौ बासठ में जो अक्साई चीन को है ले लिया, छीन लिया भारत से, तो उस तरह से वह अपने षड्यंत्र में तो सफल हो गया। इस कारण जो अक्साई चीन का भी डिस्प्यूट है वो बना हुआ है और उन्नीस सौ बासठ में ही है जो line of actual control है उसका ये सिद्धांत वो सामने आया था। ठीक है, जो अक्साई चीन और भारत के बीच में जो बॉर्डर है वही है line of actual control. और अब line of actual control से ही यहाँ पे भी चाइना नहीं थक रहा, यहाँ से यह भी आगे बढ़ना चाहता है और बार-बार विवाद बना देता है, बार-बार हमले कर देता है। जो भारतीय सेना और चाइना की सेना के बीच में यहाँ पे झड़प चलती रहती है आए दिन, और हमारे जो सैनिक हैं जो इतनी मुश्किलों में यहाँ पे युद्ध करते हैं और उनको अपने जान गंवानी पड़ती है।
अब हम जानते हैं वर्तमान में जो डिस्प्यूट है वो कहाँ पे हैं, कहाँ पे जो ट्रूप्स हैं आमने सामने हो रखे हैं। तो देखिए, पहले तो जो पैंगोंग सो लेक है जो हमारे लद्दाख रीजन में है, पैंगोंग सो लेक, देखिए ये पैंगोंग सो लेक है। इस लेक के आसपास के रीजन में डिस्प्यूट चल रहा था, यहाँ पे ट्रूप सामने सामने थे। फिर देखिए जो वो है गलवान वैली तक आ गया, गलवान वैली में डिस्प्यूट हुआ वर्तमान में, गलवान वैली न्यूज में थी, और यहाँ पे भी ट्रूप्स आमने सामने हो गए थे। अब देखिए यहाँ पे झड़प क्यों चलती है भारतीय सैनिकों और चाइना के सैनिकों के बीच में, क्योंकि देखिए चाइना क्या कर रहा है, चाइना शतरंज की बाजी खेलता है हमेशा। यहाँ पे देखिए जो इंफ्रास्ट्रक्चर क्रिएट कर रहा है बॉर्डर के आसपास के रीजन में, यहाँ पे देख लीजिए, चाहे नॉर्थ ईस्ट में जो अरुणाचल प्रदेश का एरिया है वहाँ पे भी बॉर्डर के आसपास के एरिया में वह इंफ्रास्ट्रक्चर क्रिएट कर रहा है। तो इंफ्रास्ट्रक्चर वह क्रिएट कर रहा है तो भारत के लिए चिंता का विषय है, भारत की सुरक्षा इससे खतरे में आ सकती है। तो भारत इस बात को उठाएगा ही उठाएगा कि भाई आप बॉर्डर एरिया पे हैं, जो इंफ्रास्ट्रक्चर क्रिएट क्यों कर रहे हैं, बॉर्डर एरिया पे जो एक सेंसिटिव एरिया है यहाँ पे इंफ्रास्ट्रक्चर क्यों क्रिएट कर रहे हैं, हमेशा भारत इस बात को उठाता रहता है। और यहीं पे अब देखिए कितनी बार चाइना के जो सैनिक यहाँ पे आगे आ जाते हैं, हमारे जो line of control को भी पार करके वो कितनी बार आगे आ जाते हैं, और यहाँ पे जो डिस्प्यूट हो जाता है चाइना और इंडिया के बीच में। अब देखिए जो विवाद का सुलझाने का जो हल है वो कैसे सुलझ सकता है। देखिए हल तो एक ही है, ये सिर्फ और सिर्फ गवर्नमेंट के स्तर पे कूटनीतिक वार्ताओं के माध्यम से ही विवाद को सुलझाया जा सकता है। युद्ध कोई हल नहीं है। वर्तमान की जो सिचुएशन है, क्योंकि सभी जो बड़े जो देश हैं उनके पास हैं परमाणु हथियार हैं, अच्छी खासी टेक्नोलॉजी है, तो युद्ध कोई बात का हल नहीं है। युद्ध हल नहीं हो सकता किसी भी मुद्दे का। अगर युद्ध होता है तो भारत को भी नुकसान है और चाइना को भी नुकसान है, दोनों देशों को नुकसान होगा, फायदा किसी को नहीं होने वाला। अगर इंडिया का ज्यादा नुकसान होगा तो चाइना को भी तो कुछ नुकसान होगा, नुकसान दोनों का है, फायदा किसी को नहीं होने वाला। तो हल तो सिर्फ और सिर्फ कूटनीतिक वार्ता के आधार पर निकल सकता है। अब वो कैसे निकलेगा वो भविष्य के गर्भ में है, हम भी देखते हैं कैसे इस विवाद का सुलझारा होता है। भारत और चाइना के बीच में टोटल 23 विवादित और संवेदनशील क्षेत्र है, और इसके अलावा जो एलएसी है, line of actual control, जो 3488 किलोमीटर लंबी है। देखिए भारत का कहना है कि जो एलएसी है उसकी जो लेंथ है 3488 किलोमीटर है, लेकिन चाइना क्या कहता है कि जो एलएसी है उसकी लेंथ सिर्फ 2000 किलोमीटर के आसपास ही है। तो यहाँ पे भी डिस्प्यूट है। और कौन-कौन से जो सेंसिटिव रीजन है, देखिए लद्दाख में कौन-कौन से रीजन है। लद्दाख में हम बात करें तो देखिए यहाँ पे डेमचोक है, ट्रिग हाइट है, देखिए ये ट्रिग हाइट है, और दुमचेले, पैंगोंग सो, चूमर, पेनसागर गेप, ये सब डिस्प्यूट है लद्दाख में। हिमाचल में कौन कौन से डिस्प्यूटेड रीजन है? यहाँ पे देखिए कोरिक है, सिपकिला है, और फिर उत्तराखंड में उत्तराखंड में देखिए बाराहोती और पुलान सुंडा, ये रीजन है जो डिस्प्यूटेड है। अरुणाचल प्रदेश की हम बात करें तो अरुणाचल प्रदेश में देखिए नामखाचू, अरुणाचल प्रदेश में नामखाचू, सुमद्रोगचू, अस्पिला, लोंगजू, डिचू, ये सब जो रीजन है अरुणाचल प्रदेश में भी डिस्प्यूटेड है। तो टोटल तेईस विवादित और संवेदनशील क्षेत्र हैं जो भारत और चाइना के बीच में हैं। देखिए चाइना है वो भारत को चारों तरफ से घेर रहा है और ये हमारे लिए एक चिंता का विषय है। बात करें श्रीलंका की, श्रीलंका ने चाइना को एक पोर्ट है हम्बनटोटा, उसको निन्यानवे साल की लीज पे दे दिया है और हम्बनटोटा पोर्ट को है श्रीलंका में है जो उसको चाइना है विकसित कर रहा है। हालाँकि इस पोर्ट के लिए पहले श्रीलंका ने है भारत से आग्रह किया था यहाँ पे पोर्ट विकसित करने के लिए, लेकिन भारत जब आगे आया नहीं तो फिर श्रीलंका के पास एक ही चारा था कि चाइना के पास चला जाए, तो वो चाइना के पास गया और चाइना ने उसको तुरंत हामी भर दी। और यहाँ पे आप देखिए श्रीलंका में है वो हम्बनटोटा पोर्ट को विकसित कर रहा है। इसके अलावा है श्रीलंका को बहुत सारा लोन भी दे रखा है चाइना ने, लोन दिया, फिर उस लोन का जो ऋण भी नहीं चुका, वो ऋण चुका नहीं और उस ऋण का ब्याज तक नहीं चुका श्रीलंका से, और उसने और ऋण ले लिया उस ऋण को चुकाने के लिए और लोन ले लिया। तो इससे श्रीलंका है एक डेप्ट ट्रैप में फंस गया चाइना के। अब वह पूरी तरह एक तरह से चाइना पे निर्भर उसको रहना ही पड़ेगा। तो श्रीलंका गया हमारे हाथ से, इधर है मालदीव है, मालदीव भी हमारे हाथ से गया। मालदीव में देखिए टोटल छोटे मोटे द्वीपों की हम बात करें तो टोटल 36 द्वीप है यहाँ पे, और उनमें से 14 या 16 द्वीप पे है चाइना का अधिकार है। चाइना ने यहाँ पे अपना बेस बना रखा है एक तरह से, यहाँ पे अड्डा बना रखा है चाइना ने एक तरह से अपना मालदीव में, जो 14 या 16 द्वीप है उस पे अपना अधिकार जमा रखा है। तो यहाँ पे देखिए मालदीव पे भी आ गया चाइना, यहाँ पे श्रीलंका पे भी चाइना आ गया। अब बात करें हम बांग्लादेश की, तो देखिए बांग्लादेश में जरूर जो शेख हसीना सरकार है वह भारत के पक्ष में है, लेकिन उस सरकार के पक्ष में होने के बावजूद है जो दूसरे ग्रुप है उसको है चाइना भड़का रहा है और उनको अपने पक्ष में करने की कोशिश कर रहा है। और यहाँ तक भी देखने में आया कि बांग्लादेश को भी कुछ लोन दे रखा है चाइना ने। उसके बाद करते हैं पाकिस्तान की। देखिए पाकिस्तान तो एक पूरी तरह से है चीन पे ही निर्भर है, बहुत सारा लोन ले रखा है चीन से। इसके अलावा यहाँ पे एक कॉरिडोर है चाइना पाकिस्तान इकोनॉमिक कॉरिडोर, वह यहीं से होके गुजर रहा है, जो चाइना का एक महत्वपूर्ण प्रोजेक्ट है, जो बेल्ट एंड रोड इनिशिएटिव का महत्वपूर्ण पार्ट है ये।
अब देखिए भारत का कहना है कि आप पीओके से इसको निकाल रहे हैं, कैसे आप निकाल सकते हैं एक विवादित क्षेत्र से एक इंटरनेशनल प्रोजेक्ट को आप कैसे निकाल सकते हैं? भारत हमेशा कहता है कि ये हमारी संप्रभुता के लिए खतरा है, लेकिन चाइना इसको अभी मानने के लिए तैयार नहीं है फिर भी। और यहाँ तक कि जो चाइना के जो राष्ट्रपति है वो तो यहाँ तक कहते हैं कि जो भारत, जो पाकिस्तान और चाइना के बीच में जो रिश्ते हैं वह शहद से भी मीठे हैं, हिमालय से भी ऊंचे हैं, यहाँ तक ये बातें भी की जाती हैं। अब तो नेपाल भी देखिए भारत को आंख दिखाने लग गया है। नेपाल भी कह रहा है कि जो काला पानी का जो रीजन है वो हमारा है, आपने हमसे हड़प लिया है, ऐसा कर रहा है वो। और देखिए नेपाल की जो नज़दीकियां हैं धीरे धीरे है चाइना से बढ़ती जा रही है और नेपाल ने भी है चाइना से है वो कर्ज ले रखा है। तो इस तरह देखिए पाकिस्तान, मालदीव, श्रीलंका, बांग्लादेश, नेपाल, इस तरह से चारों तरफ से चीन ने भारत को एक तरफ से घेर लिया है और ये हमारे लिए एक गंभीर चिंता का विषय है। भारत को इससे निपटने के लिए जरूर है कुछ करना चाहिए। हालांकि भारत कर भी रहा है। कुछ समय पहले क्वाड का निर्माण किया गया था जिसमें चार देश सामने आए थे, यूएसए, ऑस्ट्रेलिया, जापान और भारत, ये चार देश इसमें सामने आए थे। और लेकिन अभी उसको मूर्त रूप नहीं दे पाए हैं क्योंकि वो भी है उसी समय चर्चा में आया था, वापस है न्यूज़ में नहीं आया कुछ, उसमें क्या आगे काम हो रहा है या नहीं हो रहा है। तो भारत को आगे है अपनी पॉलिसी को डिसाइड करना होगा किस तरह से चाइना को है काउंटर कर सके, किस तरह से चाइना को उत्तर दे सके। राजनीतिक स्तर पे, कूटनीतिक स्तर पे, सैन्य स्तर पे, सभी स्तर पे कोशिश करनी होगी भारत को। तो दोस्तों इस वीडियो में इतना ही। आई होप मैंने सारी बातें आपको समझा दी होगी। अगर आपको फिर भी कुछ समझ में नहीं आया तो कमेंट में बताइएगा। इस वीडियो में इतना ही। जय हिंद, जय भारत।